जय हिंद दोस्तों, सत श्री अकाल, नमस्कार। तो आज की क्लास में हम लोग UP police constable के लिए reasoning के practice set करेंगे। तो आप लोग हमारे साथ शुरू से अंत तक बने रहिएगा और इन सारे प्रश्नों को अच्छी तरह समझने का प्रयास कीजिएगा। दोस्तों आज की क्लास में क्वेश्चन है, ये आपके एग्जाम के व्यू से है, तो आप लोग क्लास को मिस मत करेंगे और हमारे साथ शुरू से अंत तक बने रहेंगे। तो चलिए आप लोग का जैस बदल ना लेते हुए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आप लोग का सबसे पहला क्वेश्चन कहता है क्या कि निम्नलिखित प्रश्नों में संबंधित अक्षर या शब्द प्राप्त कीजिए। ठीक है, मतलब जिस प्रकार से जीवन से मृत्यु संबंधित है उसी प्रकार से शुरुआत से कौन संबंधित होगा। ठीक है, अब देखिए कि जीवन और मृत्यु के बीच संबंध क्या है। तो जीवन का जो विलोम होता है, जो विलोम शब्द होता है, क्या विलोम शब्द, वो क्या होता है कि मृत्यु होता है। कौन सा शब्द? विलोम शब्द क्या होता है? मृत्यु होता है। तो उसी प्रकार से शुरुआत का विलोम क्या होता है? तो शुरुआत का विलोम होता है समाप्त। शुरुआत का विलोम क्या होता है? समाप्त होता है, जो कि आपके ऑप्शन सी में दिया गया। इसीलिए ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत है? चलिएगा अगला प्रश्न देखिएगा। देखिए आपका अगला प्रश्न कहता है क्या कि जिस प्रकार से ए डी एच एम संबंधित है जेड डब्ल्यू एस एन से, उसी प्रकार से सी एफ जी ओ किससे संबंधित होगा। अब देखिए यहाँ पर लॉजिक क्या है, समझिएगा अपने लॉजिक। देखिए बहुत ही प्यारा लॉजिक है। लॉजिक है क्या कि जो ए है, देखिए ए को लिखा गया है जेड, कैसे लिखा गया तो ए का जो अपोजिट लेटर होता है क्या होता है? ए का अपोजिट लेटर, तो जो ए का अपोजिट लेटर क्या होता है? जेड होता है। उसी प्रकार से डी का अपोजिट क्या होता है? तो डी का अपोजिट क्या होता है? डब्लू होता है। ठीक है, क्या होता है? डब्लू होता है। उसी प्रकार देखिए एच का अपोजिट क्या होता है? तो एस होता है। एच का अपोजिट भी क्या होता है? एस होता है। और उसी प्रकार देखिए एम का अपोजिट क्या होता है? एन होता है। क्या होता है? एन होता है। अब देखिए सभी लेटर का क्या लिखा गया? अपोजिट लिखा गया। क्या लिखा गया? अपोजिट लिखा गया। तो उसी प्रकार से, उसी प्रकार से अब सी का देखिए अपोजिट क्या होता है? सी का अपोजिट एक्स होता है। ठीक है, एफ का अपोजिट क्या होता है? देखिए एफ कितना सिक्स तो यू होता है। ठीक है, जे का अपोजिट कितना होता है? क्यू होता है, क्योंकि जे दस क्यू सत्रह। ठीक है, और ओ का अपोजिट क्या होता है? एल होता है। अब देखिए एक्स यू क्यू एल कौन सा होता है? ऑप्शन नंबर बी में दिया गया, इसीलिए ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर आपको किसी भी लेटर का अपोजिट नहीं याद रहता है तो बहुत ही सिंपल तरीका है इसको याद करने का। देखिए तो जो अपोजिट लेटर होता है, ठीक है, उन दोनों का जो सम होता है कितना होता है? सत्ताईस होता है। दोनों का सम कितना हो जाता है? सत्ताईस हो जाता है। जैसे मान लीजिए हमको सी का अपोजिट निकालना है, सी कितना होता है? तीन, तो तीन में कितना जोड़ेंगे तो सत्ताईस होगा, तो चौबीस, अर्थात तीन मतलब सी का अपोजिट कितना हो जाएगा? चौबीस पे कौन? एक्स, तो एक्स हो जाएगा। दोनों का सम कितना हो गया? सत्ताईस, अर्थात ये दोनों लेटर क्या हो गया? दूसरे का अपोजिट हो जाएगा। ठीक है, जैसे मान लीजिए हमको ओ निकालना है, मुझे नहीं पता तो ओ कितना होता है? पंद्रह। अब पंद्रह में कितना ऐड करेंगे तो सत्ताईस होगा, तो बारह करेंगे, अर्थात ओ कितना पंद्रह और एल कितना बारह, मतलब ओ का अपोजिट क्या हो गया मेरा? एल हो गया। ठीक है, तो इस तरह से हम इसको सभी लेटर का अपोजिट ज्ञात करते हैं। ठीक है, तो बहुत ही आसान और बहुत ही प्यारा लॉजिक है ये। ठीक है, चलिएगा अगला प्रश्न देखिएगा, कहता है क्या कि जिस प्रकार से दस को नब्बे लिखा गया उसी प्रकार से ग्यारह को क्या लिखा जाएगा। अब देखिए यहाँ पे लॉजिक क्या है, जो दस है यह दस, दस को देखिए नब्बे कैसे लिखा गया, तो दस का स्क्वायर कितना होता है, हंड्रेड होता है, सौ होता है, उसमें फिर एक ही बार क्या किया, इसे दस को ही माइनस कर लिया तो कितना हो गया, देखिए नब्बे हो गया। तो उसी प्रकार से ग्यारह का कीजिएगा स्क्वायर, तो ग्यारह का स्क्वायर कितना होता है, एक सौ इक्कीस होता है। अब माइनस कीजिएगा कौन, इसी ग्यारह को, तो कितना हो जाएगा हमारा, एक सौ दस हो जाएगा, जो कि आपके ऑप्शन वन में दिया गया, इसीलिए ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है? चलिएगा अगला प्रश्न देखिएगा। देखिए आपका अगला प्रश्न कहता है क्या, जिस प्रकार शेर मांद से संबंधित है उसी प्रकार खरगोश किससे संबंधित होगा। अब देखिए शेर और मांद के बीच क्या रिलेशन है, तो जिसे शेर का रहने का जो घर उसको क्या बोलते हैं हम लोग, मांद बोलते हैं। उसी प्रकार जो खरगोश जहाँ पर रहता है उसको खरगोश कहाँ पर रहता है, तो बिल्ली में। जिस प्रकार शेर कहाँ कहाँ पे रहते हैं, तो मांद में रहते हैं। उसी प्रकार खरगोश कहाँ रहते हैं, तो बिल्ली में रहते हैं, ठीक है, बिल जिसको बोलते हैं बिल। ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल हो जाएगा। कोई दिक्कत है? चलेगा अगला प्रश्न देखिए, कहता है क्या, कहता है कि निम्नलिखित प्रत्येक प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द अक्षर संख्या युग्म चुने। कहता है कि निकालना, कटौती, जमा और विकलन, ठीक है, ये सभी आपके पांच शब्द है। देखिए निकालना का मतलब क्या होता है, कहीं से कोई चीज़ निकाल रहे हैं। कटौती का मतलब ये होता है काटना, जिस, ठीक है, और, और विकलन का मतलब ये होता है उसमें कुछ चीज़ों को त्रुटि दिखाना, ठीक है। तो ये सभी क्या है निकाल ले, मतलब सभी निकालना, कटौती करना और विकलन, सभी ना कहीं कहीं ना कहीं निकालने का काम हो रहा है। लेकिन जो ऑप्शन नंबर सी जो है सिर्फ और सिर्फ जमा मतलब पूंजी का काम बता रहा है, ठीक है, क्या बता रहा है, सिर्फ और सिर्फ पूंजी मतलब जमा का काम को बता रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी बता रहा है। और बाकी सभी आप में जो चीज़ों को कमी को दर्शा रहा है, मतलब निकालना, आप में कुछ कमी है तभी आपको निकाला जा रहा है। कटौती मतलब अगर आप में कुछ कमी है तभी आपसे कुछ जो आपकी मंथली है उसमें कुछ कटौती किया जा रहा है, या आप में कुछ कमी है तभी आपके, आपके बारे में कुछ विकलन मतलब कुछ चीज़ों को बताया जा रहा है, मतलब आपकी जो कमी होगा उसको बताया जा रहा है। तो ये सभी जो आपके कहीं ना कहीं कमी को बताया जा रहा है, ठीक है। बट जो जमा क्या होता है, आपकी पूंजी होती है, जो आपने मेहनत करके कमाया है उसको हम जमा करते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे सबसे क्या हो जाएगा डिफरेंट, कहीं ना कहीं ये तीनों आपको मिलता जुलता है, लेकिन ये सबसे क्या हो जाएगा डिफरेंट हो गया, कोई दिक्कत ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिएगा अगला प्रश्न कहता है कि पैंतीस, सैंतीस और तेईस और उन्नीस है। अब इनमें सबसे देखिए भिन्न कौन है, देखिए तो यहाँ पे मेरा ऑप्शन ए देखिए क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा पैंतीस। कहिएगा कैसे, देखिए पैंतीस जो हमारा ये देखिए एक ही एक संख्या ये पैंतीस है जो भाग संख्या, क्यों देखिए सात गुने पैंतीस, सॉरी मतलब सात गुने का पाँच कितना हो गया पैंतीस। बाकी ये देखिए मेरा सैंतीस अभाष संख्या, ये भी अभाष संख्या और ये भी हमारा क्या अभाष संख्या, सिर्फ यही हमारा क्या है भाग संख्या, इसीलिए ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिएगा अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न कहता है क्या कि यदि एक फरवरी 1920 को बृहस्पतिवार था तो पाँच मार्च 1920 को कौन सा दिन होगा।
पाँच मार्च उन्नीस सौ बीस को ही कौन सा दिन होगा। अब देखिए कहता है कि जो एक फरवरी है, कौन सा दिन है, देखिए तो एक फरवरी, ठीक है, कौन सा दिन है, एक फरवरी है हमारा, ठीक है, एक फरवरी। अब एक फरवरी को 1920 को, एक फरवरी 1920 कौन सा दिन है, तो बृहस्पतिवार, ठीक है, कौन सा दिन है, बृहस्पतिवार, ठीक है, बृहस्पति है। अब एक चीज़ बताइए, तो अगर 1920 है तो सबसे पहला बात देखिए यह लीप ईयर होगा। कौन सा ईयर होगा, लीप ईयर होगा। अगर यह लीप ईयर होगा तो इसमें टोटल दिन कितना हो जाते हैं, तीन सौ छियासठ, तीन सौ छियासठ दिन होंगे। इसका मतलब कि फरवरी महीना कितने दिन का हो जाएगा हमारा, उनतीस दिन का होगा। उनतीस अगर दिन का मेरा फरवरी महीना हो गया, समझने वाली बात है, अगर उनतीस दिन का मेरा कौन हो गया, फरवरी महीना हो गया, तो इसका मतलब क्या कि पहला तारीख अगर फरवरी है, मतलब एक दिन कम इसमें से तो कितना हो गया, अट्ठाईस दिन बचा। तो ये जो अट्ठाईस दिन में हमारा कौन सा दिन होगा जो पहले बृहस्पतिवार आएगा, तो हम इसका क्या निकाल लेंगे, कोड निकाल लेंगे। कितना, मतलब सात से भाग करेंगे, तो सात से अगर हम भाग करेंगे, कितना से भाग करेंगे हम लोग, सात से भाग करेंगे तो कितना बचेगा, सात चौक अट्ठाईस, आपका कोड आएगा कितना, पर कितना आ गया, जीरो। अर्थात आपका जो इसमें कोड बच रहा है, कोई कोड नहीं बच रहा है। इसका मतलब क्या कि फरवरी का जो उनतीस तारीख होगा वो भी आपको बृहस्पतिवार ही होगा। क्या होगा, बृहस्पतिवार ही होगा। तो आपके पास भी जाना कहाँ है, मार्च में। कहाँ जाना है, पाँच मार्च उन्नीस सौ बीस को ही। तो पाँच मार्च मतलब उनतीस के बाद फिर कितना हो जाएगा, एक तारीख, दो तारीख, तीन तारीख, चार तारीख, पाँच तारीख, मतलब पाँच दिन आगे। तो बृहस्पति के बाद पाँच दिन आगे देखिए, शुक्र, शनिवार, रविवार, सोमवार और मंगलवार। तो बृहस्पति में अगर पाँच दिन आगे जाते तो हम लोग कहाँ पहुँच जाते हैं, मंगलवार पे पहुँच गए। कहाँ पहुँच गए हम लोग, मंगलवार पे। अर्थात आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा मंगलवार। कोई दिक्कत है समझने में, कोई परेशानी है, चलेगा। अगला प्रश्न देखिएगा। देखिए अगला प्रश्न कहता है क्या, निम्नलिखित विकल्पों में से अगली आकृति कौन सी आएगी। कहता है कि यहाँ जो आकृति आएगी कौन सी आएगी। देखिए इसमें लॉजिक क्या है, सबसे पहले समझिएगा। दो दो सर्कल सभी में है तो दो दो सर्कल तो पहला बात हो ही जाएगा, दो सर्कल तो सभी में हो जाएगा, सिंपल सी बात है। अब देखिए इसमें कि एक एरो है, एक एरो है, देखिए ये जो एरो है और इसके सा, ठीक सामने तीन बिंदु है। जब आगे जाता है तो यह एरो स्ट्रेट मतलब सीधा, देखिए नाइन्टी डिग्री घूम रहा है, कितना घूम रहा है, नाइन्टी, सीधा एक स्टेप इसको बोलते हैं नब्बे डिग्री, नब्बे घूम रहा है। और इसके बैक में जो बिंदु है, अगर पहला में बैक में है तो इसके देखिए ठीक सामने इसमें ये आगे में आ गया, देखिए इसके आगे में आ गया। फिर जब ये इस स्टेप में जा रहा है फिर एक नब्बे घूम जा रहा है, देखिए फिर नब्बे घूम गए। फिर जो जो इसके आगे था फिर एक बार इसको बैक में, मतलब पहले बैक था तो आगे, फिर आगे था तो फिर बैक, और तीन बिंदु सामने आ रहा है। इसका मतलब फिर ये कितना घूमेगा, नब्बे घूमेगा। तो अगर ये नब्बे घूमेगा तो तीर ऐसा हो जाएगा और ठीक इसके सामने कितना बिंदु आ जाएगा, तीर आ जाएगा। अगर इसके पीछे था तो एक बिंदु कहाँ जाएगा, इसके आगे आ जाएगा। अर्थात देखिए ये तो खत्म हो जाएगा, इधर तीर जाएगा नहीं, नीचे जाएगा, तो मेरा कौन बचा, ऑप्शन नंबर सी बच रहा है। इसीलिए ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा मेरा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है, चलेगा। अगला प्रश्न देखिएगा। देखिए अगला प्रश्न कहता है क्या कि निम्नलिखित अंग्रेजी वर्णमाला बाएं से आठवें और दाएं से नौवें अक्षर के ठीक बीच में कौन सा अक्षर होगा। देखिए अभी मेरे पास मान लीजिए ये डायग्राम दे दिया तो हम चीज़ें को यहाँ से देख के बना सकते हैं। अगर ये मेरे पास मान लीजिए नहीं होता तो हम इस चीज़ को कैसे बनाते। देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है, कहता है अंग्रेजी वर्णमाला की बाएं से आठवां, मतलब कि इधर से देखिए हमारा क्या होता है बायां, जहाँ से स्टार्ट होता है इधर होता है बायां, ठीक है, और जेड जो एंड होता है उसको वहाँ वो हमारा क्या होता है दायां। इसका मतलब कि बाएं से आठवां, तो बाएं से आठवां हमारा क्या होता है एच होता है, तो एच हो गया। और दाएं से नौवां जैसे ही पूछे, इसका मतलब कि आप सत्ताईस में से नौ घटा लो, सत्ताईस में से आप नौ घटाओ कितना हो जाएगा, देखो सत्रह, सत्रह में से नौ जाएगा कितना होगा आठ, और दो कितना, तो दो में से एक जगह कितना होगा अठारह, मतलब कि बायां से अठारह, मतलब इधर से जो नौवां होगा इधर से कौन हो जाएगा बायां का मतलब आर आर हो जाएगा, ठीक है। अब देखो ये होता है आठ पे और ये होता है कितने पे, अठारह पे, ठीक है। तो इन बीच में देखो कितना लेटर होगा, सबसे पहले दोनों के बीच में कितना लेटर होगा, तो अठारह में से ये आठ हम घटा लेंगे तो कितना बचेगा मेरा, कितना बचेगा मेरा दस। तो दस जो बचेगा तो इसमें दोनों काउंट हो जाएगा, ठीक है, मतलब एक काउंट होगा, क्योंकि एक तो इस ऑटोमेटिक हट ही जाता है, तो एक काउंट ये भी हो रहा है, इसमें क्या करेंगे हम एक और घटा लेंगे, कितना बचेगा नौ, मतलब कि इन दोनों के बीच जो लेटर है, इन दोनों के बीच जो लेटर कितना है नौ है, कितना है नौ है। अब एक चीज़ बताइए, नौ हमारा क्या है विषम संख्या, तो नौ विषम है, तो इन दोनों के बीच में कौन आएगा, जो इधर से भी पांचवा नंबर होगा या जो इधर से भी कौन होगा पांचवा नंबर, तब तो जो बीच में होगा दोनों के बीच में क्या होगा, दोनों तरफ से क्या होगा पांचवा नंबर जो होगा। आप पांचवा नंबर का मतलब कि आठ में आप पाँच जोड़ दो, तो आठ में पाँच जोड़ दो कितना होगा तेरह, अर्थात तेरह पे कौन आता है एम, अर्थात मिडिल में कौन होगा आपका एम हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए, या अगर आप इधर से चलोगे तो इधर से घटाना पड़ेगा, तो अठारह में से अगर आप पाँच घटाओगे फिर भी आपका क्या बचेगा तेरह ही बचेगा, तो आपका क्या आ रहा है एम आ रहा है, ठीक है। तो इस तरह से अगर आपके पास ये डायग्राम नहीं दिया रहेगा तो अगर ये दिया है फिर तो आपका क्वेश्चन बहुत ही ईजी हो गया, बहुत ही क्या हो गया आपका आसान हो गया। देखिए कैसे हो गया, कहता है कि बाएं से आठ में तो इधर से आठ गिन लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, कहाँ पहुँच गए जी पे। और कहता है कि दाएं से नौ, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, कहाँ पहुँच गए आप आर पे पहुँच गए। पूछ रहा है कि इन दोनों के ठीक बीच में कौन है, तो बहुत आसान, पहले नंबर गिन लीजिए one two three four five, one two three four five, तो दोनों के बीच में कौन आ रहा है एम आ रहा है, तो हो गया मेरा ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो बहुत ही आसान प्रश्न है, ठीक है। अगर ये नहीं दिया रहे तो आप इस पर हम हमको समझा दिए, दिया है तो हम यहीं से कर लेंगे, ठीक है, मुझे इतना करने का ज़रूरत है नहीं। अगर नहीं ये चीज़ मान लो आप अल्फ़ाबेट नहीं लिखा हुआ रहे तो आप लोग इस चीज़ को ऐसे आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत है चलेगा। अगला प्रश्न देखिए, कहता है कि नीचे एक पासा की दो स्थितियां दिखाई गई है, यदि संख्या दो ऊपर होगी तो नीचे कौन सी संख्या होगी, मतलब अगर ऊपर में दो है तो दो के विपरीत कौन आएगा, ठीक है। अब देखिए दोनों में कॉमन क्या, देखिए इसमें भी तीन कॉमन है, इसमें भी तीन कॉमन है, तो पहले हम इसको लिख लेते तीन, कोई एक दिशा में लिखे, तीन के बाद चलिए क्लॉक वाइज कौन आ रहा है छः आ रहा है, फिर छः के बाद कौन आ रहा है एक आ रहा है, तो एक हम लिख दिए।
ठीक है। फिर देखिए यहाँ तीन के बाद कौन आ रहा है, पाँच, तीन के बाद हमने क्या लिख दिया, पाँच। फिर पाँच के बाद कौन आ रहा है, दो, तो हम फिर क्या लिख दिए, दो। मतलब कहता है कि दो के ठीक ऊपर कौन आएगा, मतलब दो के विपरीत कौन होगा, तो दो के ठीक सामने कौन है, एक है, तो एक हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिएगा अगला प्रश्न देखिएगा, कहता है क्या कि दी गए उत्तर आकृतियों में से उत-, उस उत्तर आकृतियों को चुनिए जिसमें प्रश्न आकृति निहित है। कहता है कि ये वाला जो आकृति किसमें निहित है, किसमें निहित है, देखिए ये, ये जो भाग है किसमें निहित है, मतलब किसके अंदर है। इसमें तो कहीं आपका है, चूँकि ये हमारा क्या जा रहा है, सीधे जा रहा है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर क्या कट हो रहा है, तो ये तो मेरा है ही नहीं। ये भी आपका देखिए अगर ये ऐसा आ रहा है, ये ऐसा आ रहा है आपका, ये ऐसा गया, लेकिन ये आपको इसमें ठेक रहा है, मतलब इस वाले में, लेकिन इस लाइन में ये ठेका हुआ नहीं, तो मतलब ये भी ख़त्म। इसमें तो आपका ये ऐसा सीधे जा रहा है, तो ये भी खत्म। तो बचा आपके पास कौन ऑप्शन है बी, मतलब ऑप्शन से ही छांटिए सब क्वेश्चन, ज़्यादातर किसे छांटिए, ऑप्शन से ही छांटिए। अब देखिए ये वाला फिगर आपको इसमें देखिए पूरा पूरी हम दिखा देते हैं कि ये हमारा हो गया, ये देखिए हमारा हो गया, ये यहाँ हो गया, देखिए ये और ये देखिए पूरा आपका मिल गया। तो देखिए इसमें क्या यह है कि नहीं निहित है, निहित का मतलब कि इसी में देखिए सेम टू सेम है। देखिए ये वाला ये लाइन ऐसे जा रहा है, तो ये देखिए लाइन ऐसे गया, ठीक है। फिर देखिए आपका ये लाइन ऐसे गया, तो फिर देखिए इसमें ये लाइन ऐसे गया, फिर देखिए इधर से ये लाइन गया, तो फिर देखिए इधर से ये लाइन गया, और इसको ऐसे कर दीजिए, इसको भी ऐसे कर दीजिए। तो सेम टू सेम कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी में है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। चलिए अगला प्रश्न कहता है कि यदि सत्रह प्लस सत्रह को दो हज़ार आठ सौ पंचानवे लिखा गया, अठारह प्लस अठारह को तीन हज़ार दो सौ पैंतालीस लिखा गया, उन्नीस प्लस उन्नीस को तीन हज़ार छः सौ पंद्रह लिखा गया, उस प्रकार तेईस प्लस तेईस को क्या लिखा जाएगा। अब देखिए लॉजिक है, बहुत ही आसान लॉजिक है इसमें। लॉजिक क्या देखिए, सत्रह प्लस सत्रह को लिखा गया है दो सौ नवासी, सॉरी मतलब अट्ठाईस सौ पंचानवे। देखिए इसमें लॉजिक क्या है, इसने क्या किया, जो सत्रह है इस सत्रह को दोनों को प्लस को इसने क्या किया, गुना में कन्वर्ट कर दिया। तो सत्रह गुना सत्रह कितना होता है देखिए, तो सत्रह गुना सत्रह कितना होता है, दो सौ नवासी होता है। तो दो सौ नवासी और इसमें अपने मन से एक पाँच को टपका दिया, तो देखिए अट्ठाईस सौ पंचानवे हो गया। सेम लॉजिक देखिए हमारा यहाँ भी है, ठीक है। देखिए अठारह गुने का अठारह, तो अठारह गुने अठारह कितना देखिए तीन सौ चौबीस होता है। तीन सौ चौबीस में अपने मन से पाँच को टपका दीजिए, देखिए चौबीस बत्तीस सौ पैंतालीस हो गया। उसी प्रकार से उन्नीस का भी कर लीजिए, तो उन्नीस गुने का उन्नीस कीजिएगा तो उन्नीस गुने उन्नीस कितना होता है तीन सौ इकसठ, अपने मन से पाँच का पाँच एक टपका दीजिए तो छत्तीस सौ कितना हो गया मेरा, पंद्रह हो गया। तो उसी प्रकार से मुझे करना है, उसी प्रकार से किसका करना है, तो तेईस का करना है। तो अब आ जाइए हम लोग करते हैं किसका, तेईस का। अब देखिए तेईस का करेंगे तो तेईस गुने का तेईस करेंगे तो तेईस गुने तेईस कितना होता है हमारा देखिए, तो पाँच सौ उनतीस और टपका दीजिए एगो पाँच, तो पाँच हज़ार दो सौ पंचानवे, जो कि आपके ऑप्शन नंबर बी में दिया गया। इसीलिए ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है, चलिएगा अगला प्रश्न देखिएगा। देखिए कहता है क्या कि ए जो है बी से लंबा है, ए जो है बी से लंबा है, तो हम क्या करेंगे पहले ए को बी से लंबा कर देंगे। तो ए जो है यह बी से लंबा है तो बी से लंबा हो गया, ठीक है।
फिर कहते हैं जो सी जो है ए से लंबा है, तो ए से लंबा कौन है, सी है, ठीक है, ए से लंबा कौन हो गया, सी। फिर कहता है जो डी है ई से लंबा है, कहता है कि डी जो है ई से लंबा है लेकिन बी से छोटा है, डी, तो डी जो है क्या है, बी से छोटा है, किससे छोटा है, बी से छोटा है, लेकिन डी से जो ई से है, ई से क्या है, बड़ा है, ई से क्या है, बड़ा है। तो तदनुसार इनमें सबसे लंबा कौन है। अब देखिए सबसे लंबा पूछा मतलब कि सबसे ऊपर कौन है, सी है, तो सी आपका तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें देखिए और सारे प्रश्न किसे पूछेगा, आपको पूछ लेगा कि इन सभी में सबसे मिडिल में कौन है, बीच में कौन, देखिए बीच में कौन हो गया, बी हो गया, या सबसे छोटा कौन है तो ई हो गया। तो इस तरह से क्वेश्चन आपको इस तरह में तीन क्वेश्चन बनता है। या तो आपको सबसे बड़ा पूछेगा, क्या पूछेगा, तो सबसे बड़ा, क्या पूछेगा, तो सबसे बड़ा पूछेगा, या मध्यम मतलब मिडिल में कौन होगा, या सबसे छोटा, या सबसे छोटा। आपको ये तीन क्वेश्चन यहाँ से पूछ सकता है, इसके सिवा कुछ और नहीं पूछ सकता, ठीक है। तो यहाँ हमसे पूछा है सबसे लंबा कौन है, तो सबसे लंबा जो है सबसे बड़ा कौन है, तो हमारा ऑप्शन नंबर सी कौन है, यहाँ पे सी है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिएगा अगला प्रश्न देखिएगा। देखिए आपका अगला प्रश्न कहता है क्या कि यदि किसी वर्ष जो लीप वर्ष ना हो का पहला दिन शुक्रवार हो तो उस वर्ष का आखिरी दिन कौन सा होगा। देखिए अगर कोई साधारण वर्ष हो, अगर कोई क्या हो, साधारण वर्ष हो, तो उसका पहला दिन और अंतिम दिन, ठीक है, कौन सा अंतिम दिन, ठीक है, अंतिम दिन दोनों बराबर होता है, दोनों क्या होता है, बराबर होता है। अगर शुक्रवार से शुरू हुआ तो शुक्र पे ही खत्म होगा, शनिवार से शुरू हुआ तो शनिवार पे ही खत्म होगा। अर्थात ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। शुक्र से शुरू हुआ तो शुक्र पे ही क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। जैसे अगर कहें तो उसको समझा के आपको समझ, देखिए अगर मान लीजिए कोई साल तो तीन सौ पैंसठ दिन होगा, साधारण साल में कितना होगा, तीन सौ पैंसठ दिन होगा, ठीक है। तीन सौ पैंसठ दिन का पहला दिन मतलब पहला दिन क्या हो जाएगा, शुक्रवार। अगर एक दिन शुक्रवार हो गया तो मेरे पास उधर पीछे कितना बचा है, तो तीन सौ चौंसठ दिन ही बचा है। तो तीन सौ चौंसठ का कोड निकाल लीजिए, कितना से भाग करना पड़ेगा आपको, सात से कीजिए। देखिए सात बजे कितना हो गया, पैंतीस, कितना हो गया, पैंतीस हो गया। एक बचा चार, सात दूने का चौदह। कोड क्या बचा हमारे पास, जीरो जीरो, कुछ नहीं बचा। इसका मतलब क्या कि इसका कुछ नहीं बचा, इसका मतलब इसका आखिरी दिन भी क्या हो जाएगा हमारा, अगर वही सेम का सेम रह जाएगा। अगर कुछ मेरा कोड अगर बचता, जो कोड बचता है वही हमारा दिन आगे बढ़ता है। तो जब मुझे कोई कोड ही नहीं बच रहा है, क्या मेरा दिन आगे बढ़ेगा, नहीं बढ़ेगा, मतलब सेम का सेम दिन का। इसलिए ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत है, चलिएगा अगला प्रश्न देखिएगा। कहता है कि निम्न में से पासे की दो स्थितियों को दर्शाया गया है, जिन्हें देखकर बताया कि तीन के विपरीत कौन है। कहता है कि तीन के विपरीत कौन होगा, ये आपको क्या करना है, ज्ञात करना है। सबसे पहले कॉमन हो, इसमें क्या है, दो है, इसमें भी क्या है, दो है, ठीक है। तो इसमें चलिए क्लॉकवाइज, दो के बाद क्या आ रहा है, पाँच, तो दो के बाद सिंपल सा क्वेश्चन होता है पाँच, और पाँच के बाद क्या आ रहा है, तीन, तो पाँच के बाद लिखिए तीन। इतना प्यारा प्रश्न है। फिर देखिए दो, तो दो के सामने दो, फिर दो के बाद क्या आएगा, ए, तो वन आएगा। सिर्फ क्लॉकवाइज चलिए, सिर्फ क्लॉकवाइज कितना चलिए, क्लॉकवाइज। और जो जिसके सामने आता है वही उसका क्या होता है, विपरीत होता है। तो तीन, तीन, तीन के सामने क्या आ गया सिक्स, तो सिक्स हमारा क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा इसका विपरीत हो जाएगा। कोई दिक्कत है? चलेगा, बहुत आसान प्रश्न था। अगला प्रश्न देखिए कहता है क्या कि अक्षरों का कौन सा समूह खाली स्थानों पर क्रमवार रखने से दी गई अक्षर श्रृंखला को पूरा करेगा। कहता है यहाँ पे कौन सा अक्षर आएगा तो इसको पूरा करेगा। सबसे पहले इसको काउंट कर लीजिए, तो एक एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रह है तो तीन गुने का पाँच में तोड़ के देखिए, सिंपल सी बात है, तीन गुने का पाँच में तो तीन का बनाइए, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, तीन तीन का बना ली। अब इसमें क्या कीजिए, देखिए किसमें किसमें सेम है। देखिए इसमें पहला में ए है, इसमें पहला क्या है, यहाँ भी देखिए पहला ए है और यहाँ भी देखिए पहला ए, मतलब कि ए ए सबका पहला सेम है। इसका मतलब कि यहाँ जो खाली है तो यहाँ भी आएगा ए पहला स्थान पे। अब देखिए दूसरा में, दूसरा में देखिए यहाँ पे सी है, यहाँ पे दूसरा में क्या है सी है, इसका मतलब यहाँ पे क्या आ जाएगा सी आ जाएगा। नहीं दूसरा में देखिए डी है, सो दूसरा में क्या है डी है ना, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा दूसरा में डी आ जाएगा, मतलब सबसे पहला लेटर हमारा क्या हो जाएगा डी, पहला डी हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे ए डी सी, तो हमारा जो सीरीज क्या बन गया ए डी सी बन गया। इसका मतलब कि ए डी सी बना है पहला, इसका मतलब सब क्या बनेगा ए डी सी बनेगा। पहले इसको हम साफ कर दें तो आपको अच्छा से समझ में आएगा। पहला बन गया हमारा ए डी सी, मतलब कि ये भाग हमारा ए डी सी बन गया, ठीक है। तो अब देखिए अगर ए डी सी बना है ये भाग, इसमें ए है, फिर इसमें भी क्या आएगा डी आएगा, ठीक है। तो यहाँ भी क्या आ जाएगा डी, दूसरा में भी यहाँ पे अगर सी है, ठीक है, तो चूंकि ए डी सी तो सी मतलब एक पार्टी बन गया, तो ये डी हो गया और ये भी हमारा क्या हो गया डी हो गया। अब फिर यहाँ पे क्या आएगा ए, चूंकि ए शुरू होगा तब ना ए ए डी सी, तो यहाँ हो जाएगा ए, फिर कहाँ तक सी तक, फिर यहाँ क्या हो जाएगा ए, तब तो होगा ए डी सी, फिर यहाँ जाएगा ए, तो फिर यहाँ पे क्या जाएगा सी, फिर यहाँ क्या जाएगा सी, ए डी सी और ए डी सी, यहाँ पे क्या जाएगा सी, तो सी, मतलब double D double A double C, double D double A double C, तो ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो सभी का सीरीज क्या बन रहा है तो A D C A D C A D C A D C A D C और ए डी सी। समझ में आया? कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है? चलिएगा अगला प्रश्न देखिएगा। देखिए अगला प्रश्न कहता है क्या कि निम्न प्रश्न अनुसार, ठीक है, कहता है कि निम्नलिखित प्रश्नों में दी गई प्रश्न आकृतियों में कौन सी उत्तर आकृति छुपी है। कहता है फिर छुपा हुआ क्वेश्चन है। देखिए सिंपल सी बात समझिएगा, देखिए ये तो होगा नहीं, सिंपल सी बात है, चूंकि इसमें तो कहीं है नहीं, और आपका ये होगा नहीं। बच्चा आपके पास क्या है ए और सी, ए और सी में देखिएगा ये जो है नीचे की ओर है और इन जो है बीच में है, ठीक है, ये जो है मिडिल में आ रहा है लगभग में, ना कि एक कात में। तो ये देख कर जाएगा भी ऐसे लाइन करके, तो ये छोटा सा लाइन यहाँ पे है, मतलब ये भी खत्म। तो देखिए इसमें हो जाएगा मेरा प्रॉपर, देखिए ये वाला, देखिए प्रॉपर देखिए है, तो किसमें तो ऑप्शन नंबर सी में छुपा हुआ, इसलिए ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत ये सब क्वेश्चन बहुत आसान होता है। चलिएगा अगला प्रश्न कहता है क्या कि निम्नलिखित उत्तर आकृतियों में से संबंधित आकृति चुनिए। तो जिस प्रकार से ई एन को ऐसा लिखा गया इसी प्रकार से एफ एम को कैसा लिखा जाएगा। देखिए लॉजिक क्या है, ई जो ई है देखिए ई को क्या किया है पलट दिया, ई को क्या किया है पहले पलट दिया और जो बीच वाला लाइन है इसको बाहर कर दिया, और एन को भी क्या किया है पलट दिया, मतलब नीचे जल प्रतिबिंब बना दिया, इसको भी क्या किया पलट दिया, मतलब नीचे ये वाला भाग ऊपर कर दिया और ये वाला भाग को नीचे कर दिया, ठीक है। तो सेम चीज़ को भी क्या करना है आपको पटक देना है, ऐसे करके पलटना है, और ये जो सॉरी जो ये जो तीर है इसको क्या करना है, इसको ले जाना है उस पार, किधर ले जाना है उस पार इसको ले जाना है, मतलब कि इस तरह से इसके बनेगा, और एम को पलट दीजिएगा तो डब्लू बन जाएगा। अब देखिए तो इस तरह से एफ कौन दे रहा है इस तरह से, ठीक है, ये तो ख़त्म है, ये एन है तो ख़त्म है, ये एम एम है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका देखिए क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत है, सभी बहुत ही आसान प्रश्न है। चलिए कहता है कि यदि एक कोड भाषा में, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन को C B W L Q J W Y Q C L और ऑपरेशन को C X F V Y Q C L लिखा जाता है, तो सेपरेशन को उस भाषा में कैसे लिखा जाएगा। देखिए इसमें देखिए कुछ करना नहीं है। अब देखिए हम यहाँ से आपको थोड़ा सा एक लॉजिक बता देते हैं। देखिए लॉजिक क्या बता देते हैं, देखिए सिंपल सा क्वेश्चन दिमाग लगेगा तो एक लाइन में आंसर इसका। देखिए R A T I O N, R A T I O N दोनों जगह पे सेम है, इसका मतलब इसका जो इसमें कोड होगा वही कोड इसमें भी आएगा। देखिए वन टू थ्री मतलब शुरू के तीन लेटर, तो वन टू थ्री मतलब शुरू के तीन लेटर को छांट दीजिए इसका, मतलब कि जो बचेगा तो वह R A T I O N का कोड होगा, तो क्या बचा B W Y Q C L. अब देखिए इसी से हम आंसर को छांट लेंगे, कैसे छांट लेंगे देखिए बी के बाद देखिए बी शुरू करेंगे, ई नहीं होना चाहिए, क्या होना चाहिए डब्लू, ऑप्शन नंबर ए छठा। इसमें देखिए बी कहीं है भी नहीं किया तो ऑप्शन नंबर बी छठा। इसमें देखिए बी के बाद डब्लू है, डब्लू के बाद वाई है, वाई के बाद क्यू, वाई के क्यू के बाद सी और सी के बाद एल है, मतलब कि ऑप्शन नंबर सी मेरा हो गया, बाकी सब मेरा खत्म, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट। क्योंकि बी के बाद देखिए एफ आ गया, ये भी खत्म, बी के बाद क्या चाहिए डब्लू। तो ऑप्शन से मुझे इधर तो खोजना भी नहीं है, थोड़ा देखिए दिमाग लगाए मेरा आंसर आ गया, तो क्वेश्चन मेरा सॉरी तो मेरा क्या हो गया आंसर ये करेक्ट हो गया। कोई दिक्कत है? चलिएगा अगला प्रश्न देखिएगा, कहता है कि बी जो है ए से बड़ा है, मतलब बी से ए बड़ा है, जो बी है ठीक है, बी से कौन है कि ए बड़ा है, तो ये बी है, बी भैया से ए भैया क्या है बड़ा है, क्या है बड़ा है, परंतु सी से छोटा है, परंतु जो ए है कहता है कि सी से छोटा है, सी से क्या है छोटा है। कहता है जो ई है डी से बड़ा है परंतु ए से बड़ा है, कहता है सॉरी ई जो है डी से छोटा है, परंतु कहता है कि ई जो है डी से छोटा है परंतु ए से बड़ा है, परंतु कौन है ए से बड़ा है।
अब ए से बड़ा कौन है, तो कहता है कि ई से डी छोटा है, मतलब ई से जो है डी क्या है, छोटा है, मतलब जो है ई से जो है डी जो है छोटा है, डी क्या है, छोटा है कह रहा है, और परंतु ए से बड़ा है, परंतु ए से बड़ा है मतलब ए से बड़ा होगा तो सी से भी क्या होगा, ऑलरेडी बड़ा ही होगा, क्योंकि अगर ए से बड़ा होगा तो सी से भी क्या होगा, बड़ा होगा। और यदि आयु सी में डी से छोटा, तो यदि जो सी है आयु में डी से क्या है, छोटा, तो हो तो क्या देखिए डी से छोटा कौन हो गया, सी हो गया, जो कहता है कि सी का जो आयु में है डी से क्या है कि छोटा है, तो आयु में सबसे बड़ा कौन हो गया, तो ई हो गया मेरा, तो ऑप्शन नंबर डी। आप पीछे भी हम देखिए यही क्वेश्चन आपको करवाए भी थे, ठीक है, क्वेश्चन नंबर शायद 93 या 94 ऐसे जो भी क्वेश्चन नंबर होगा आपको ये वाला ही करवाए थे, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। जैसे जो ऊपर, जैसे ऊपर उसको एरो का तिल चिन्ह लगा के आपको उसके ऊपर लिखते जाना है, लिखते जाना है, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि ए से बड़ा कौन है, सॉरी बी से बड़ा कौन है, ए, अब ए से बड़ा कौन है, सी, सी से बड़ा कौन है, डी, और डी से बड़ा कौन है, ई, तो सबसे बड़ा कौन हो गया, ई हो गया, तो इसलिए ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न कहता है क्या कि दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक याद कीजिए। खैर यहाँ पे जो लुप्त अंक है ये आपको ज्ञात करना है। देखिए अब इसमें लॉजिक क्या है समझिएगा। देखिए लॉजिक क्या है, सबसे देखिए जो छत्तीस है सब हम बीच वाले में आ जाता है कि सोलह है और यहाँ पे क्या है देखिए इसमें चौंसठ है। लॉजिक क्या है समझिएगा, जो छत्तीस है इसका किसका स्क्वायर है, छः का, तो ये इसको छः बना दिया गया, क्या बना दिया गया, छः बना दिया गया। अब देखिए नौ प्लस छः कितना हो गया, पंद्रह, ठीक है, सोलह प्लस छः कितना हो गया, बाईस, मतलब कि बीच वाला जिसका वर्ग है ये नीचे वाले को जोड़ करके ऊपर वाला दोनों आ रहा है, दोनों नीचे वाले में से बीच में जोड़ करके ऊपर वाला आ रहा है। देख लीजिए यहाँ पर भी ये किसका वर्ग है, चार का, तो सात प्लस चार कितना है, ग्यारह, और नौ प्लस चार कितना हो गया, तेरह। तो उसी प्रकार से किसका वर्ग है, चौंसठ, आठ का, तो पंद्रह आठ कितना हो गया, तो तेईस। यहाँ पे कौन सा संख्या आ जाएगा, तेईस आ जाएगा, अर्थात ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए तेरह प्लस आठ कितना इक्कीस होता है, आठ तीन ग्यारह इक्कीस। तो आपका लॉजिक समझ में आ गया, क्या लॉजिक है, तो जो बीच वाला छत्तीस का उसका वर्गमूल कर लीजिए, किससे आ गया कितना, छः, और इसमें जोड़ के इस सामने वाला और इसमें जोड़ के इसके सामने वाला, ठीक है, सब सामने वाले में जोड़ करके लिख दीजिए। तो मेरा आंसर कौन सा आ गया, ए ऑप्शन नंबर ए तेईस, ठीक है। प्रश्न देखिए, देखिए अगला प्रश्न कहता है क्या कि यदि प्लस का अर्थ माइनस है और माइनस का अर्थ क्या है, गुना है, और गुना का अर्थ क्या है, भाग है, और भाग का अर्थ क्या है, प्लस है, तो होगा समीकरण का हल क्या होगा। अब देखिए कहता है कि दो भाग का अर्थ क्या हो रहा है, प्लस कितना हो जाएगा छः, गुना का अर्थ क्या हो रहा है, भाग, भाग कितना हो जाएगा छः, फिर भाग का अर्थ क्या हो रहा है छः, प्लस हो रहा है तो प्लस कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। भाग कीजिएगा, ठीक है, छः से खत्म कितना होगा वन, तो two plus one plus two equal to five हो जाएगा। आपका ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा यहाँ पे, करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत ही आसान प्रश्न था। चलिएगा अगला प्रश्न देखिएगा। देखिए अगला प्रश्न कहता है क्या कि यदि बत्तीस सौ अड़तालीस को छः सौ बत्तीस लिखा गया है, पैंतालीस छत्तीस को दो हज़ार अठारह लिखा गया है, इकतीस पच्चीस को तीन सौ दस लिखा गया, उसी प्रकार तिरपन छियालीस को क्या लिखा जाएगा। अब देखिए यहाँ पे लॉजिक क्या है, कहता है कि जो बत्तीस और अड़तालीस है इसको क्या लिखा जा रहा है देखिए छः सौ बत्तीस लिखा जा रहा है। तो कैसे लिखा गया है समझिए, लॉजिक क्या है। सबसे पहले क्या क्या देखिए बत्तीस और अड़तालीस को लिखा गया छः सौ बत्तीस। तो जो बत्तीस है इसमें कौन कौन लेटर है, तीन और दो अंक है, अंक कौन है, तीन और दो है, इन दोनों को आपस में गुना करें, तीन गुने दो कितना हो गया छः। फिर देखिए जो अड़तालीस है इसमें क्या है, चार और आठ है, फिर इन दोनों को आपस में गुना कर आठ कितना हो गया बत्तीस। देखिए दोनों को मिला दे कितना हो गया छः सौ बत्तीस हो गया, ठीक है। उसी तरह से देखिएगा यहाँ पे कितना है पैंतालीस और कितना है छत्तीस है। इसको क्या लिखा गया देखिए तो दो हज़ार अठारह लिखा गया, कितना लिखा गया दो हज़ार अठारह। तो फिर क्या क्या देखिए इसमें चार और पाँच है अंक, चार पाँच को गुना किया कितना हो गया देखिए बीस। फिर कितना देखिए तीन और छः है, तीन छः के गुना के कितना छतरी का अठारह, देखिए कितना दो हज़ार अठारह हो गया, दो हज़ार अठारह हो गया। फिर उसी के बाद कितना है मैं देखिए इकतीस सौ पच्चीस को लिखा गया कितना तीन सौ दस लिखा गया, तीन सौ दस लिखा गया। अब देखिए फिर वही बात है, तीन गुने का एक कीजिएगा तो कितना हो जाएगा देखिए तीन, ठीक है, और दो गुने का पाँच कीजिए कितना हो गया दस, देखिए कितना हो गया देखिए तीन सौ दस। तो इसी प्रकार से हमें लिखना पड़ेगा तिरपन छियालीस का, इसका लिखना पड़ेगा तो तिरपन और छियालीस का, तो पाँच गुने का तीन कीजिएगा तो कितना हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा, और चार गुने का पाँच कीजिएगा कितना हो जाएगा मेरा, सॉरी छः है ना, सॉरी तिरपन छियालीस हो जाएगा, तो चार गुने का छः कीजिएगा कितना हो जाएगा चौबीस, तो पंद्रह सौ चौबीस आपका ऑप्शन हो जाएगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर डी में दिया गया चौबीस सौ क्या हो जाएगा मेरा पंद्रह सौ चौबीस आपका आंसर हो जाएगा, पंद्रह सौ चौबीस जो कि आपको ऑप्शन डी में दिया गया, इसलिए ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है, चलेगा। अगला प्रश्न देखिएगा, देखिए अगला प्रश्न कहता है क्या कि ए बी और सी का भाई है, मतलब यह जो ए है, ए देखिए बी का भी भाई है, ठीक, किसका भाई, बी का भी भाई है, और कहता है कि सी का भी भाई है, दोनों का भाई है ये, ये बी का भी भाई है और यह सी का भी भाई है। कहता है डी जो है सी की माँ है, कहता है डी जो है सी की माँ है, कौन है तो डी है सी की माँ। कहता है ई जो है ए का पिता है, ई जो है देखिए कि कहता है कि ए का पिता है, कौन, ई है, ठीक है, पिता है, ठीक है, पिता है, तो अगर ई का पत्नी कौन हो जाएगी डी, और देखिए बी का भी पिता कौन होगा ई, और सी का पिता कौन हो जाएगा ई, क्योंकि तीनों आपस में क्या है भाई हैं, ठीक है, तीनों आपस में जो भी भाई, ये ये भाई है, बाकी बी सी बहन उसे मुझसे कोई मतलब नहीं है। तो पूछ रहा है क्या कि निम्नलिखित में कौन सा कथन निश्चित रूप से सत्य नहीं माना जा सकता है। आपको पता है ई जो है बी का पिता है, तो ई जो है ई बी का तो पिता है ही, तो ये तो मेरा सही कथन है, तो ये आंसर नहीं होगा। कहता है ई जो है डी की पति है, तो ई जो है डी का पति है, ये भी कथन से, जो कि ई जो है क्या डी का पति नहीं है, तो है, ये भी कथन सही है, तो ये भी आंसर नहीं होगा। ए डी का पुत्र है, ए जो है डी का पुत्र है, सही बात है, ए जो है डी का भी पुत्र, चूँकि सी का माता है तो ए का भी माता होगा, तो ये भी बात मेरा कथन सही है। तो बचा के मेरे पास ऑप्शन नंबर डी, तो इसीलिए मेरा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे कहता है क्या कि बी जो है ई का पुत्र है। अब बताइए जो बी है क्या ई का पुत्र है, तो ये लिंग तो पुत्र, पुत्र होगा या पुत्री, ठीक है, उसका संतान है, लेकिन ये पुत्री, पुत्र का मतलब कि बेटे है, ये तो यहाँ पे फाइनल है नहीं, हो सकता है कि बेटे भी हो। तो क्या ये जो चीज़ फिक्स नहीं हो, जो हंड्रेड परसेंट मुझे नहीं पता हो, वे चीज़ें में ना करना है। क्या करना है, रॉन्ग, मतलब ये चीज़ें निश्चित नहीं है। अगर ये चूँकि हमको सिर्फ पत-, ये पता है, अगर ए है लड़का, लेकिन बी और सी क्या है, आपको लिंक दिया है नहीं दिया, इसका कोई खुलासा नहीं किया, इसीलिए ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए देखिए अगला प्रश्न कहता है क्या कि नीचे दिए गए चित्र में कितने त्रिभुज हैं, ठीक है, जो चित्र दिया गया इसमें कितने त्रिभुज है ये आपको ज्ञात करना है। देखिए बहुत ही आसान प्रश्न है, कैसे है देखिए सबसे पहले जो आपको दिख रहा है उसको काउंट कर लीजिए। देखिए हमारे पास सबसे पहले देखिए बड़ा वाला एक त्रिभुज है ना, पहले इसको ये ले लेते हैं, तो एक ये त्रिभुज है, इसमें देखिए एक और दो बन रहा है, अर्थात टोटल में कितना बन रहा है, तीन बन रहा है, तीन लिख रहे हैं प्लस, फिर सेम चीज़ देखिए आपको यहाँ भी है, इसमें भी कितना बन रहा होगा तीन, चूँकि वन और टू है तो कितना होगा तीन हो जाएगा, ठीक है। आपके पास ये तीन त्रिभुज आपको दिख गया, पहले दिख गया, ठीक है। अब देखिए जो हमको नहीं दिख रहा है पहले हम उस पर फोकस करेंगे। सबसे पहले क्या करते हैं, हम एक बड़ा वाला त्रिभुज ये ले लेते हैं, ठीक है। तो एक ये हमारा कितना हो गया और एक हमारा सेम का सेम ये हो गया, कितना हो गया दो, तो कितना हो गया दो, तो तीन तीन छः और दो कितना हो गया मेरा, देखिए आठ तो अभी तक हो गया। अब देखिए इसमें और त्रिभुज जो आपको नहीं दिखा हम दिखाते हैं आपको। देखिए एगो ई त्रिभुज आप नहीं काउंट किए थे, एगो ई आप नहीं काउंट किए थे, कौन ये वाला, और एगो आप ये नहीं काउंट किए थे। देखिए दो हो गया और तो दो हो गया, तो आठ दो कितना हो गया दस हो गया, अर्थात आपका ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा दस। आप इससे ज़्यादा इसमें काउंट नहीं कर सकते, तो इसमें है ही नहीं इससे ज़्यादा, ठीक है। चलेगा अगला प्रश्न देखिए, कहता है क्या कि यदि बीते कल से पहले वाला दिन रविवार था, सबसे पहले हम लोग कहाँ से आ जाएंगे, टू डे, मतलब आज पे आ जाएंगे, टू डे, ठीक है, टू डे पे आ जाएंगे। टू डे हमारा क्या होगा, पहले हम उसको ढूंढेंगे। कहता है कि बीते कल मतलब टू डे से पहले वाला कल से पहले वाला दिन जो था रविवार था, क्या था, रविवार था। इसका मतलब कि ये भैया हो जाएगा हमारा शनिवार, ठीक है। और आज जो हमारा हो जाएगा सो रविवार के बाद सॉरी सोमवार होगा, हम उल्टा लिख दिए, ये हमारा क्या हो जाएगा सोमवार, क्या हो जाएगा हमारा, ये हमारा क्या होगा सोमवार होगा, ठीक है। और आज जो हम अब वर्तमान में हैं हमारा क्या हो जाएगा मंगलवार, क्या हो जाएगा मंगलवार। तो हमसे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, तो आने वाला कल, आने वाला कल क्या हो जाएगा, सबसे पहले जो जो कहता है वो आने वाला कल क्या हो जाएगा बुधवार, ठीक है, बुधवार के अगले दिन मतलब बृहस्पतिवार, ठीक है, बृहस्पतिवार से तीन दिन कौन सा दिन होगा, तीसरे दिन कौन सा होगा। बृहस्पति के बाद फिर देखिए एक हमारा हो जाएगा शुक्र, दूसरा हो जाएगा शनि, तीसरा क्या हो जाएगा हमारा रविवार हो जाएगा। अर्थात ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा रविवार। क्या हो जाएगा आपका, रविवार हो जाएगा। Option number A is right answer. कोई दिक्कत है? चलिएगा अगला प्रश्न देखिए, कहता है क्या कि निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। कहता है यहाँ पे कौन संख्या आएगी आपको ज्ञात करना है। अब देखिए बहुत ही दमदार लॉजिक, आप दिमाग लगाइए, आपसे हमें लगता है कि इसमें से कोई बच्चे, ज़्यादातर बच्चे इसको कर पाएंगे। बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन है ये। देखिए मज़ेदार क्या है सबसे देखिएगा, ये जो ये जो डायग्राम देखिए इसमें क्या लॉजिक है। पहले लॉजिक क्या है कि देखिए यह जो इक्यासी है, इक्यासी को नौ से डिवाइड किया गया, ठीक है, इक्यासी को नौ से डिवाइड किए तो कितना हो गया देखिए हमारा नौ हो गया, नौ हो गया। और फिर क्या गया देखिए इन दोनों का डिफरेंट लिया गया, तीन और दो का, मतलब कि तीन माइनस का दो किया गया, सॉरी पाँच माइनस दो, सॉरी पाँच माइनस कितना किया गया, दो किया गया, चूँकि पाँच और दो है दोनों का डिफरेंट किया जाएगा, तो पाँच में से तीन का डिफरेंट किया तो पाँच में से तीन घटेगा कितना हो गया दो। और फिर क्या किया कि नौ में से दो घटाया तो कितना हो गया मेरा देखिए सात हो गया, तो ये देखिए बीच वाला सात लिखा गया, ठीक है। तो सेम लॉजिक देखिए हमारा यहाँ भी आपको मिल जाएगा, सेम लॉजिक यहाँ मिल जाएगा। तो पहले आठ में चौंसठ को डिवाइड कीजिए, तो चौंसठ में अगर आप आठ का डिवाइड करते हैं तो कितना देगा ये पूरे आपको आठ देगा। फिर छः में से अगर आप दो घटा देते कितना देगा आपको चार, और फिर आठ में से घटाइएगा चार, देखिए आपको कौन दे रहे हैं बीच वाला चार दे दिया। तो सेम लॉजिक आपको यहाँ लगाना पड़ेगा। पहले सात से सात उनचास को डिवाइड कीजिए कितना देगा ये सात, अब पाँच में से घटाएगा चार कितना देगा वन, तो सात में से घटाएगा वन कितना होगा छः हो जाएगा। आपके ऑप्शन सी यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। कोई दिक्कत है? चलिएगा अगला प्रश्न देखिएगा, कहता है कि यदि माइनस का अर्थ प्लस है, प्लस का अर्थ गुना है, गुना का अर्थ क्या है माइनस है, तो निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण सही नहीं है, सही नहीं है। तो इसमें आप क्या कीजिए अपना ऑप्शन सही छांट लीजिए, क्या कीजिए ऑप्शन छांटिए। पहला हमारा देखिए बाईस, कहता है कि प्लस का अर्थ क्या हो रहा है गुना, तो बाईस गुने का कितना हो जाएगा सात, माइनस का अर्थ क्या हो रहा है प्लस, तो प्लस कितना हो जाएगा तीन, ठीक है। और कहता है कि जो गुना है, गुना का अर्थ क्या हो रहा है माइनस, कितना हो जाएगा नौ, बराबर कितना एक सौ अड़तालीस। इसको हल कीजिए तो सात दूनी कितना हो जाएगा चौदह, सात दूनी कितना हो गया चौदह, और सा, सात दूनी चौदह, एक कितना हो गया पंद्रह सौ चौवन, ठीक है। अब प्लस देखिए तीन है, अब माइनस कितना नौ, तो कितना हो जाएगा इसको माइनस डायरेक्ट कर लीजिए छः, बराबर कितना हो जाएगा देखिए एक सौ अड़तालीस हो गया। तो एक सौ चौवन में से घटाएंगे छः तो हमारा कितने एक सौ इकतालीस पूरे जा रहे हैं, तो मतलब ये हमारा ठीक है इसके बराबर है, तो ये ऑप्शन मेरा नहीं होगा, मतलब ऑप्शन नंबर ए होगा नहीं। ऑप्शन नंबर बी पे आइएगा, देखिए बी पे आएगा चूँकि गुना का मतलब क्या दे रहा है माइनस, तो तैंतीस माइनस कि कितना हो जाएगा हमारा पाँच, और माइनस काट दे रहा है प्लस, कितना हो जाएगा दस, और प्लस का मतलब दे रहा है गुना, कितना हो जाएगा बीस, अब बराबर कितना है दो सौ अट्ठाईस है, कितना है दो सौ अट्ठाईस है, ठीक है। तो तैंतीस अब माइनस पाँच कितना होगा अब प्लस दस गुने का बीस कितना होगा दो सौ, बराबर कितना हो गया दो सौ अट्ठाईस। तो तैंतीस में पाँच घटाएंगे कितना हो जाएगा अट्ठाईस, अब प्लस दो सौ कितना हो जाएगा दो सौ, तो बराबर देखिए ये दो सौ अट्ठाईस हो ही रहा है, मतलब ये भी बराबर है तो ये भी नहीं होगा। हम आते हैं ऑप्शन नंबर कहाँ पे, अब सी पे आते हैं। देखिए सी पे हम लोग आ रहे हैं, कितना हो जाएगा सात, प्लस का मतलब क्या हो जाता है गुना, तो कितना हो जाएगा अट्ठाईस, अब माइनस का मतलब हो जाता है, माइनस का मतलब हो जाता है प्लस, तो कितना हो जाएगा तीन, और गुना का मतलब होता है, गुना का मतलब हो गया माइनस, तो कितना हो जाएगा मेरा बावन, बराबर होता है एक सौ सत्ताईस, बराबर कितना हुआ एक सौ सत्ताईस। तो देखिए अगर सात गुने सत्ताईस गुने सॉरी मतलब अट्ठाईस गुने सात कीजिएगा तो सत्ताईस कितना हो गया छप्पन, तीन सात नौ चौदह, अब पाँच सौ पाँच बचेगा चौदह पाँच कितना हो गया हमारा एक सौ छियानवे, मतलब उन्नीस एक सौ छियानवे हो गया, प्लस तीन, तीन में से बावन को घटा लीजिएगा तो माइनस कितना हो जाएगा आपका अड़तालीस हो जाएगा ना, क्योंकि नौ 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 आपका कितना हो जाएगा उनचास हो जाएगा, माइनस घटाइएगा तो घटाइएगा तो आपको तो नौ तीन बारह, ये उनचास कितना हो जाएगा उनचास हो जाएगा, कितना हो जाएगा उनचास। तो अब इसको घटाइएगा तो कितना होगा सोलह, सोलह में से नौ जाएगा कितना बचेगा सात, ये बचा कितना आठ में चार गया चार एक कितना एक सौ सैंतालीस, लेकिन आपके यहाँ पे कितना एक सौ सत्ताईस है, इसीलिए ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा, चूँकि ये इसके बराबर नहीं है, इसीलिए ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिएगा अगला प्रश्न देखिएगा, कहता है कि दिए गए शब्द को पहचानने जो रेलवे स्टेशन से नहीं बन सकता है। पहला हमारा है ऑस्टेटिस, तो ओ एस देखिए ओ है, एस है, टी है, टी है, आई भी है, लेकिन एस तो अब है नहीं, मतलब यही नहीं बनाया जा सकता, इसलिए ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। कोई दिक्कत है चलिएगा अगला प्रश्न देखिएगा, कहता है कि निम्नलिखित में से भिन्न विकल्प कौन सा है। पहला है गाना, खेलना, लिखना और क्या है सांस लेना। देखिए अब गाना हमारा क्या है फिजिक फिजिकली ही हम करते हैं, खुद खेलते भी हम खुद से हैं, लिखना भी हमारा खुद से होता है, लेकिन सांस लेना हमारे बस की बात तो हमारा क्या है नेचुरल है, इसीलिए सबसे अलग हमारा क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिएगा अगला प्रश्न कहता है क्या कि जो एम एन ओ पी और क्यू में से प्रत्येक की लंबाई अलग अलग है। कहता है कि ओ जो है क्यू से लंबा है, ठीक है, कहता है कि ओ जो है ओ क्यू से क्या है कि लंबा है, तो क्यू से लंबा कौन है, ओ क्यू से लंबा है, तो ओ लंबा है किससे, क्यू से।
किंतु एम से नाटा है, लेकिन किंतु जो है एम से क्या है, नाटा है। कौन है? तो एम से जो है वो क्या है, नाटा है, ठीक है। पी जो है एन से लंबा है किंतु क्यू से नाटा है, तो पी जो है क्यू से क्या है, नाटा है। पी जो है एन से लंबा है लेकिन क्यू से क्या है, नरम, तो एन से क्या है, लंबा है, तो एन से ऊपर हो गया। तो हमसे पूछा है क्या कि इनमें सबसे लंबा कौन है, तो एम हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए ऐसा प्रश्न दो क्वेश्चन कर लेते पीछे भी। कहता है कि दिए गए विकल्पों से संबंधित शब्द चिन्हित कीजिए। कहता है कि पक्षी विज्ञान पक्षी से संबंधित है, तो पुरातत्व किससे संबंधित होगा, ठीक है, पुरातत्व किससे संबंधित होगा। देखिए जिस प्रकार से पक्षी के बारे में जो हम लोग ज्ञान लेते हैं, किसमें लेते हैं, पक्षी ज्ञान में लेते हैं, उसी प्रकार से पुरातत्व के जो हम लोग ज्ञान लेते हैं उसमें किसमें लेते हैं, तो मानव का, मानव, मानव कीर्ति का ज्ञान, ज्ञान किसका लेते हैं, तो मानव कीर्ति का ज्ञान लेते हैं। इसीलिए ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, मानव कीर्ति। चलेगा अगला प्रश्न कहता है क्या कि कथन वाले है, कहता है कि सभी आदमी मरणशील है, जितने भी आदमी होते हैं सभी मरणशील होते हैं, और रामू एक क्या है, आदमी है। कहता है कोई आदमी मरणशील नहीं होते हैं, गलत, रामू मरणशील है, अर्थात ऑप्शन नंबर बी। हाँ, चूँकि अगर सभी आदमी मरणशील है और रामू आदमी है, इसका मतलब रामू भी क्या होगा, मरणशील होगा, इसीलिए ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों हम आशा करते हैं कि आप सभी प्रश्नों को अच्छी तरह से समझ गए होंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।